नमस्कार दोस्तों, लक्ष्य Prakash में आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने पुराने Snapchat account को वापस कैसे ला सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी अपने पुराने Snapchat account को फिर से ओपन करना चाहते हो तो किस तरीके से आप अपनी पुरानी Snapchat आईडी को फिर से आप कैसे खोल सकते हो। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना और गाइस आपको ऑल पर सेट कर लेना है। इससे आने वाली हमारी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला करेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो कि हम अपने Snapchat के पुराने अकाउंट को फिर से ओपन कैसे कर सकते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले गाइस आपको जो है Snapchat एप्लीकेशन को ओपन करना है। Snapchat एप्लीकेशन ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको ऊपर की ओर इस प्रोफाइल आइकन पर आपको जो है क्लिक करना है। प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करने के बाद आपको सेटिंग्स ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे नीचे आना और यहाँ पर आपको जो एक लॉग आउट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको सिंपली लॉग आउट पर क्लिक करना और यहाँ पर आपको येस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जो है लॉग आउट ऑप्शन पर फिर से जो है क्लिक करना है। जैसे कि दोस्तों जब भी जो भी आपके Snapchat पर जो है आईडी लॉगिन रहेगी वो जो है लॉग आउट हो जाएगी। इसके बाद आप अपनी पुरानी Snapchat आईडी को फिर से ओपन कर पाओगे। तो यहाँ पर आपको रिमूव अकाउंट पर क्लिक करना और यहाँ पर आपको येस पर क्लिक करना है, जिससे कि दोस्तों आपका अकाउंट रिमूव हो जाएगा। और इसके बाद अगर आप अपने Snapchat के पुराने अकाउंट को फिर से खोलना चाहते हो, फिर से ओपन करना चाहते हो, तो यहाँ पर आपको सिंपली लॉगिन ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप लॉगिन पर क्लिक करोगे, इसके बाद यहाँ पर आपके सामने लॉगिन पेज आ जाएगा और यहीं से दोस्तों आप अपने Snapchat के पुराने अकाउंट को फिर से ओपन कर पाओगे। तो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर यूज़र नेम और ईमेल आईडी का ऑप्शन मिल रहा है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपका जो है अपना पुरानी Snapchat आईडी का अगर आपको यूज़र नेम पता है तो यहाँ पर आप अपना यूज़र नेम डाल सकते हो, या फिर अगर आपने ईमेल आईडी से अपना Snapchat account बनाया था तो यहाँ पर आप अपनी ईमेल आईडी डाल सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अभी फ़िलहाल आपके पास जितनी भी ईमेल आईडी, आप अपनी सभी ईमेल आईडी को बार बार से ट्राई करके वन बाय वन सभी ईमेल आईडी को आप ट्राई करके चेक कर सकते हो आपकी किस ईमेल आईडी पर आपका जो है Snapchat account बना हुआ है। जी हाँ दोस्तों, आपके मोबाइल में जितनी भी ईमेल आईडी है उन सभी ईमेल आईडी को आप जो है बारी बारी से ट्राई कर सकते हो। और यहाँ पर अगर आपको जो है फ़ोन नंबर से आपने Snapchat account बनाया होगा तो यहाँ पर आपको यूज़ फ़ोन नंबर का भी ऑप्शन मिल जाता है। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप यूज़ फ़ोन नंबर पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके पास जितने भी मोबाइल नंबर है, आपने जिस नंबर से अकाउंट बनाया होगा यहाँ पर आप जो है वन बाय वन सभी मोबाइल नंबर को ट्राई कर सकते हो।
यहाँ पर आपको पता चल जाएगा कि आपने किस नंबर से आपने उस पुराने अकाउंट को क्रिएट करा था। तो यहाँ पर आपके पास जितने भी नंबर है या फिर आपकी फैमिली में जितने भी नंबर है, आपने जिस नंबर से ट्राई किया होगा, यहाँ पर आप सभी नंबर को बारी बारी से ट्राई कर सकते हो। आपने जिस नंबर से अकाउंट बनाया होगा, यहाँ पर आपको शो हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं जो अपनी पुरानी आईडी का नंबर यहाँ पर डाल देता हूँ। तो गाइस मैंने यहाँ पर अपनी एक पुरानी आईडी का जो है नंबर यहाँ पर डाल दिया है। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आप भी आपके पास जितने भी नंबर है, आप अपने सभी नंबर से ट्राई कर सकते हो। तो मैंने एक नंबर को डाल दिया। इसके बाद यहाँ पर अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है तो यहाँ पर आपको फॉरगेट your password का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर आपको सिंपली इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको ईमेल और फ़ोन का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपके पास वो नंबर है तो यहाँ पर आप जो है फ़ोन ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हो और इसके बाद आपको अलाउ पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फिर से मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको जो है वेरीफाई ऑप्शन पर क्लिक करना है। अगर आपका वो नंबर आपके इसी मोबाइल में है तो आप वेरीफाई पर क्लिक कर सकते हो। इसके अलावा जैसे आप टेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो आपको टेक्स्ट मैसेज भी आ जाएगा। तो यहाँ पर मैं वेरीफाई ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ और इस पर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा और यहाँ पर ओटीपी वेरीफाई हो जाएगा। तो गाइस मेरा ओटीपी यहाँ पर ऑटोमेटिकली डिटेक्ट हो चुका है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो पासवर्ड चेंज करने का ऑप्शन मिल रहा है। तो यहाँ से आप अपना पासवर्ड रीसेट कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको जो अपना पासवर्ड डालना है, इसके बाद फिर से आपको कंफर्म करनी है, कंफर्म करने के लिए फिर से आपको वही पासवर्ड डालना है। इसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है। तो गाइस मैंने यहाँ पर अपना न्यू पासवर्ड डाला है। इसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप जो है उस नंबर को डाल सकते हो। इसके बाद आपने जो पासवर्ड रीसेट करा है, इसके बाद यहाँ पर आपको उस पासवर्ड को डालना है और पासवर्ड को डालने के बाद आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करोगे तो आपका जो है अकाउंट ओपन हो जाएगा। अगर आपका वही अकाउंट होगा तो आपको देखने को मिल जाएगा, लेकिन अगर आपने जो नंबर डाल करके अकाउंट को ओपन करा है वह आपका जो है पुराना अकाउंट नहीं है, तो आप जो है दूसरे नंबर डाल कर फिर से दूसरे नंबर को आप पासवर्ड रीसेट करने के बाद उस नंबर को आप जो है ओपन कर सकते हो। उस नंबर पर जो भी Snapchat account बना होगा वो यहाँ पर शो हो जाएगा। इस तरह से आप जो है वन बाय वन सभी नंबर को आप ट्राई कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड डालने के बाद लॉगिन पर क्लिक कर लेता हूँ। तो गाइज़ मैंने यहाँ पर अपना पासवर्ड टाइप कर लिया। इसके बाद जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करोगे तो गाइज़ आपका Snapchat account लॉगिन हो जाएगा। तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा Snapchat account यहाँ पर लॉगिन हो चुका है। इसके बाद प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद आप चेक कर सकते हो आपका वही पुराना अकाउंट है या फिर नहीं। अगर आपने जो है नंबर से अकाउंट को लॉगिन करा वो आपका पुराना अकाउंट नहीं है, जिस अकाउंट को आप जो है फाइंड करे वो अकाउंट नहीं है, तो आप जो है फिर से उसी प्रोसेस को आप जो है कर सकते हो। आप अपना नया मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको जो उसका पासवर्ड रीसेट करना है और फिर पासवर्ड से आप अपने अकाउंट को लॉगिन करने के बाद आप चेक कर सकते हो आपका पुराना अकाउंट वही है या फिर नहीं। इस तरह से आप जो है बारी बारी अपने जो है सभी नंबर को आप ट्राई कर सकते हो। तो इस तरीके से आप जो है अपने Snapchat के पुराने अकाउंट को फिर से आप खोल सकते हो। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना।